नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूटूब चैनल जी एस इस्टिटी पॉइंट पे आज हम एक टॉपिक को डिसकस करेंगे जो आपके एक्जाम के पॉइंट आप इससे बहुत ही महत पूर है अब आज का टॉपिक क्या हमारा है स्वाइल प्रोफाइल ठीक में क्या बोलेंगे इसको मर्दा परिष्य दिखा या फिर पार्ष भी का तो हिंदी में अनेक नाम हो सकते हैं लेकिन इंग्लीज में एक ही नाम है स्वाइल प्रोफाइल ठीक है तो स्वाइल प्रोफाइल जो होती होती क्या है स्वाइल प्रोफाइल कुछ नहीं है जो मर् मालो अगर आप कोई वी एक भूमी के टुकड़े को लेंगे उसके लंबवत रूप को अगर देखेंगे ऐसे ठीक है तो इसमें आप पाएंगे कि यह जो मिर्दा होती है वो पूरे जो टुकड़ा है लंबवत टुकड़ा ले रहे हैं इसमें क्या है एक यसीना होकर कि विभ लंबवत वितरण को ही क्या मिर्दा पार्श्वी का यह फिर्दा परच्षेद का प्रतरशित करते हैं यानि उसी को ही क्या करते हैं स्वाइल प्रोफाइल स्वाइल प्रोफाइल का मतलब यह हो गया कि अगर किसी इस्थान के मिर्दा के हम अगर लंबाई में लंबवत नी किजिए इसमें करना याद करना कुछ नहीं पड़ेगा आपको ठीक है बस क्या करना पड़ेगा आप यह चित्र दिखाएंगे वो चित्र से आप अगर आपने एक बास समझ लिया तो आप आराम से उसको लिखना सीख जाएंगे ठीक है तो पहले हमको यहां पर थोड़ा बता यहां पर हमको मिली जो मृदा पाथ चुका है क्या है जो मृदा संगठन यानि मृदा किस्ते मिलके बनी हुई है उसका कहल लंबावत वित्रन तरसातिया फिर प्रदर्शित करती है ठीक है सामानेता है गहराई के साथ मृदा विसेस्ताएं जो है भौतिक रूप से रासाय गहराई विसेस में जो है लक्षण bell意 समान होते है ठीक है एक गहराई विसेस में जो है लक्षण की समानता पाय जाती है आता हा मृदा पार्श्यका संस्तरों के गहराई के अनुसार क्रामिक रूप से धर्साने वाली क्या है और पर्षYतिका मात्र है ठीक है तो मृदा संस्तर यंग जो मिड़दार की layers है ठीक है घैराई Moyra Sud जो है क्रमक रूप से जो है दर्साने वाली परशेदिगा है क्रमक रूप से का मतलब है कि एक के बाद दूसरी आएगी दूसरी की बाद तीसरी बाद तीसरी बाद चौथी लेयर आएगी यह होता है करमिक का मतलब ठीक है तो चलिए देख लेते हैं जो एक आधर्स जो होती है जो है मिर्दा परशेदिका होती है उसमें किस-किस प्रकार के जो है संस्तर पायाते हैं उनको हम इस चित्र में देखेंगे तो हम क्या करेंगे सबसे पहले फिगर कैसे बनाएंगे फिगर बनाने का बहुत अससान काम है यहाँ पर यह आपका अधार्तल होगा यानि जीरो ठीक है अब इससे गहराई पर हम जाएंगे कितना 120 cm की गहराई में इसको खुदाई करेंगे हम ठीक है यहाँ पर हम विभिन जो है लेयर बनाएंगे पहली ले भाग में पायाते हैं इसलिए कि इसका नाम क्या है और गानिक लेयर ठीक है फिर दूसरा आला आता है आपका A आता है ठीक है यह खनी जी संस्तर बोलते हैं इसको ठीक है तो इसके बाद तीसरा क्या आता है बी आता है चौधा क्या आता है रॉक और उसके रॉक के ओपर क्य यह बड़े बड़े आकार के कण होते हैं, तो मुख्य रूप से जो खनी शुक्रा पायते हैं, ओर बी में पायते हैं, और यह जो पताद होते हैं, कहां पाय जाएंगे, अब देखो, आपको यह लग रहा हुआ कि बहुत कठीन लग बनाने में, लेकिन कुछ नहीं करना है, आ इसे खीज देना है पेपर, उग्जामन हॉल के अंदर, ठीक है, सबसे पहले ओ कर खीज जेंगे हम, फिसके बड़ एक को बना देंगे हम, ठीक है, जैसे मैं बना रहा हूँ, आप बनाते जाएगा, रामसिस को बनाने में सच्छे हो जाएगे, फिसके बड़ भी बना हैं, ठीक है, इनके भी क्या करते हैं, उप भाग करते हैं, अब देखी, यहाँ पर क्या है, जो सबसे उपर लेर है, उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है, ओ आई, और उसके बाद के हम क्या बोलेंगे, यह लेर है, यहाँ पर, ट्रांजिशन जोन है, ओ ए बोलते हैं, जो सब् इस वाले पदार्थ की अधिकता है उसके compare में ठीक है यतना समझ गया आप यह हो गया आपका o a हो गया अगर हम बात करते हैं देखिए अगर यहाँ पर o layer यहाँ पर खतम हो गई ठीक है इसका बाद a start हो गया है इसका मतलब क्या होगा a के पदार्थों की ज़्यादा मात्र होगी तो अब इसका नाम बदल की क्या हो जाएगा a o हो जाएगा समझ गया इसका मतलब a के पदार्थ हैं जानी कि a संस्तर है उसके गुण ज़्यादा है compare to ok तो यहाँ पर क्या था, O के ज्यादा थे, यहाँ पर A के ज्यादा है, यतना आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, उसके बाद कौन सी लेर आएगी, आपके AI की लेर, इसमें यहाँ बस केवल A के गुड़ पाई जाएंगे, अगला जो यहाँ पर B, A और B के भी में पाई जा रहा है, B के जो पतार्थ है, A के मात्रा में उसके कंपेर में कंपाई रहेंगे, फिर उसके बाद कौन सी लेर आएगी, B लेर आएगी, यहाँ पर केवल B के गुड़ पाई रहेंगे, फिर यहाँ पर C आपका है ना, यहाँ पर C लेर है यहाँ तो C लेर में क जो उप भाग किये जाते हैं, वो इनहीं, Aो B में किये जाते हैं, मुख्यू भाग, ठीक है, या आपके मुख्यं भाग हो गए, ठीक है, और नीचे आ रहा जाएगा, ठीक है, यहां पर जाताता है, आपके कितनी घेराई पर होता तो, उपर क्या, O अपका पायाद है, ठीक है तो आपको थोड़ा-थोड़ा कमोटा-मोटा भी याद रहा तो कोई दिक्कत नहीं आपको लिखने में होगी अब लिखेंगे कैसे है, उसको देख लेते हैं तो आपको उने समझ लिया होगा यहाँ पर जो इनके meaning क्या है OA का मतलब क्या है AO का मतलब क्या है AB का मतलब क्या है BA में enter क्या है कहने का मतलब AB का मतलब यहाँ पर A के पता ज़्यादा पाया रहे है BA का मतलब B के पता ज़्यादा है A के compare में ठीक समझ के हों कि इतना ठीक है, चलिए बारी बारी से जो हम विभिन संस्तरों को देख लेते हैं, ठीक है, आपको, जिसे आप अपने, अप लिखने में आसानी होगी, ठीक है, तो पहला आपका क्या है, पहला ये कह रहा है, संस्तर का नाम है जैविक, और गैनिक संस्तर, लेयर, ठीक है, तो अब ना कहां पर, जयविक संस्तर कहां पिस्थित होगा, ठीक है, तो वही रहे किसी भी मिर्दा पार्शुविका का सबसे उपरी भाग, तो कहां मिलेगा, सबसे उपर मिलेगा, ठीक है, किस से मिलके बना हुआ है, जयविक संस्तर कहलाता है, ठीक है, क्यों ऐसा होता है, क्यों कि इसम आपको सब्दों के आर्थ आने चाहिए ठीक है तब आप एंसर लिखने में असानी होगी इसमें दो भाग की आते हैं ठीक है तो हमने देख लिया था उपर भाग में कि इसके दो भाग करते हैं पहला ओ आई है पहला लेयर का नाम क्या रखेंगे ओ आई तो यहाँ जैविक सं सबसे उपरी भाग है अभी हमने उपर मैप में देखा क्या चितर में देखा हमने ओ आई सबसे उपर था उसके नीचे था अपका ओ ए था ठीक है तो यहाँ जैविक संसर का सबसे उपरी भाग है फिर इसका अंदरमार जो है जिन जैविक परार्थों से हुआ है वह थीट होपते हैं. ठीक है? ठथा जैविक पतार्तों कि आधार पर किया है? मॉलिक रूपकों की पहचान की आ सकती है. हम पता लगा सकते हैं कि जैवी कई अधार की कौन पतार्थ कौन सा है यह पेड़ है, पेड़ का तना है पती है, क्या है यह आप पता उसकी लगा सकते है, आपने देखा भी होगा आपने गार्डन में जाएंगे अपने तो उपर जो layer होती, वहाँ पर को पता चल जाता कि यह पेड़ है, पेड़ की सुखी पत्ती गिरी हुई है, या पेड़ का तनांग सुख के गिर गया है, जो भी आपको दिखाई देगा वहाँ पे, ठीक है तो वो पहली layer हो गई, जो साधारता आपको सामान आखों से दिखा ही देगा, फिर इसके नीचे कों से लियर है, दूसरी OA, ठीक है, तो OA की बात कर लेते हैं, तो इसमें क्या होगा, इस संस्तर में जो है, या पौधों, संस्तर का मतलब layer की बात हो रही है, इंगलिस में क्या बोलते है, layer, और हिंदी में क्या बोलते है, उसको संस्तर या फिस इतना रूपांत्रन हो जाता है कि इनके मौलिक रूपों को पहचान करना बिना सूच दर्सी यंत्रों के जो है संभव नहीं होता है, नहीं कि आप साधारन आकों से देखेंगे तो आप पहचान नहीं पाएंगे, क्या है ये, इस वियोजित पदार्थ को क्या कोलते हैं, हुम किन्तु कुछ मात्रा में खनीज भी पायाते हैं, थोड़ा बहुत मात्रा में खनीज भी इसमें पाये जाते हैं, ठीक है तो इतना आपको ये समझ में आ गया होगा, चलिए आप अपना अगला लेयर देख लेते हैं, अगली लेयर आपकी जो है खनी संस्तर, अब खनीज आ और देहन करते हैं, खाणेज होगे, यह पाणीज होंगे, या पी इनको क्या बोल सकते है, आज जैविक पदारथों से होता हैrd इनके उपाण किये जाते हैं यानिकि इनके उपाण किये गए हैं पहला देख लेते हैं AO संस्तर अब नाम से इसमें क्या होगा अधिक मातरा में होगा तो वह लिका हुआ यहां खहनी संस्तर का सबसे उपरी भाग होता है इसमें क्या है इसमें खहनीजों के साथ जैविक पदार्थ भी पाये जाते हैं जिससे इसका रंग कैसा होता है, काला, या फिर गहरा होता है, डार्क, गहरा होता है, क्योंकि जैविक पदार्थ पाया रहे हैं, ठीक है, अगला B है, B कौन सा है संस्तर, A, ठीक है, तो एक में क्या है, यहां हलके रंग का संस्तर होता है, क्योंकि इसमें क्या है, केवल प्रधानता होती है, जाइविक प्दारत नहीं पाई रहेंगे, इस संस्तर में क्या होते हैं? मुखरुप से सिलिकेट, मृतिका, लोह, आकसाइड नहीं होते हैं, तो तो इस जोन के क्या बोलते हैं, अपवाहन मंदल बोलते हैं, नहीं लीचिंग जोन आफ ऐलूमिनेशन हाँ ठीक है तो इस क्या हुआ यहां पर जो विभिन प्रकार के जो पदार्ट पायते हैं जैसे सिलिकेट हो गया मृतिका हो गई लोह आकसाइड हो गया और अलमूनियम के अकसाइड हो गया ठीक है इन खनीजों का क्या हो जाता है याद रखेगा इसको ठीक है आता है इसे नीचे बांदले संस्तर में चले आते हैं ठीक है फिर अगला देख लेते हैं अगला आपका क्या है A B ठीक है नाम से स्परश के A के अधिक गुड़ होंगे B के कम होंगे गुड़ ठीक है तो यहां संस्तर जो है A2 तथा B संस्तर के मध्द जो होता है आवांतार रहने की ट् धानता होती है ठीक है तो आपको इतना ये समझ में आ गया होगा कि किस आधार पे जो है इसका जो है इसके गुड़ पाई जाते हैं ठीक है उसमें आपको पता चल गया होगा कि किसमें A की गुड़ धिक होंगे किसमें B के धिक गुड़ होंगे अब हमको यह याद रखना है कि कोई पदार जो है जा रहा है तो कहां से कहां जा रहा है ठीक है उस जोन को हमको याद रखना है यह zone of elevation है यह transition zone है यह आपको अपने answer में लिखना होगा ठीक है अगला क्या है अपका B A तो नाम से स्पच्छ है B के गुड़ अधिक है और A के compare में ठीक है तो यहाँ भी आवांतर मंडल है ठीक है यह भी आनिकी transitional zone है इसमें भी क्या है A तथा B दोनों के गुड़ पाए राते हैं अगला जो आपका B मंडल मिलेगा हमें अब क्या होगा यहाँ पर जो उपर से पलार्थ आ रहे हैं जो A मंडल से वो यहाँ पर क्या हो जाएंगे निच्छेपित हो जाएंगे यानिकी वो इकठा हो जाएंगे तो वह यह B मंडल संस्तर है इस संस्तर में क्या है खनीजों खास कर कौन से जो उपर से चले थे कौन से चले थे सिलिकेट चला था वहां से मिर्दिका चली थी लोह आक्साइड चले थे अलमूनियम का आकसाइड चले थे तथा जैविक पदार्थ का सरवाधिक या होता जमाओ या फिर V निच्छे पर पायाता है तो अगर V निच्छे पर सब्सका यूज़ करेंगे तो आपका एंसर अच्छा लगेगा दिखने में ठीक है, एक्जामिनर को भी लगेगा कि हाँ आप औरोस अच्छा लिख रहे हैं ठीक है, अताहा इसे V निच्छे पर मंडल कहते हैं ठीक है, तो आप इसको समझ गहूंगे कि A से पलाक चले थे और B में आके एकठा हो गए वाकर के ठीक है, अगला क्या है मंडल आपका B और C, तो इसका मतलब क्या B के गुड़ की प्रधानता है, C इसका मतलब कम है, तो यह भी क्या है आवांतर मंडल है, ठीक है यहाँ पर भी आने की आगे एकठा हो रहे है इसे B, C भी कहा जाता है किन्तु B के गुड़ों के क्या होती है, प्रधानता होती है ठीक है, यहाँ पर आप यह भी लिसकते थे इसमें B, O, C के दोनों के गुड़ों पायाते है किन्तु B के गुड़ों की प्रधानता होती है ऐसे भी लिसकते आपने, ठीक है अगला क्या आपका जो है C संस्तर, उसके बाद हमने देखा था कौन सी लेयर आती है, C आती है पहले A आया, पहले O आया A आया, पहले B आया, पहले C आया ठीक है, तो इसे क्रमा पर याद रखेगा तो इस संस्तर में क्या होगा आधहार चटानों के जो है बड़े आकार के जो होते क्या होते आ संगठे तुकड़े पायाते हैं आप उनकों बोलते क्या है, इन्हें रिगो लित बोलते हैं तो याद रखेगा, C चटानों में क्या मिलेगा आपको रिगो लित ठीक है, चौथा आपका क्या है, आर यानि कि रॉक तो इसके अंतर गयत क्या होगा द्रण तथा कठोर आधहार साहल को दर्साया जाता है, जिन चटानों से जिन चटानों के वेगटन से यानि वेवजित होगर करके बना है, पूरी स्वाइल बनी है, उसको बोलते हैं आर संस्तर, आनि कि इसी चटान से जो है, मिर्दा के निर्माड यावदूर पत्ती हुई है, ठीक है, तो इसके अंतर के जो है, दर्ड तथा कठोर आधहार साहल को दर्साया जाता है, तो ये रहा आपका जो है आज को टॉपिक, ठीक है तो आज हमने इसको देख लिया, आई हो आपको अच्छे से समझ में आप ही गया होगा, अब बहुत ही इंपॉर्टन टॉपिक है, ठीक है आप इसके अपने नोड जो त्यार करके रखिएगा ठीक है, अगर आपको वीडियो हमारा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जो करिएगा, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा, ठीक है अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जो कर लिएगा और हाँ, अगर आप हमारे जिगराफिय ऑप्सिनल के पेड गूर्प से जुनने चाते हैं तो आप हमें इस पे संपक कर सकते हैं हमान नंबर है डबल एट ठीक है, डबल एट शिक्स जिरो हो गया डबल फाइव एट फाइव थ्री जिरो ठीक है इस पे आपको जो है आप कॉल भी कर से करके पोस्ट सकते जनगाई ले सकते हैं साथ में आपको वट्सप करके भी जनगाई प्राप्ट कर सकते हैं ठीक है, और पेट ग्रूप में आपको क्या होगा आपको जेग्राफिय ऑप्शन के पूरा कम्प्लीट कोर्स कराई जाएगा साथ में आपको नोर्स की जो है PDF भी प्लान की जाएगी ठीक है, PDF जो आपको दी जाएगी और साथ में आपको इसमें test series भी कराई जाएगी ठीक है, तो test series को बहुत ही लाब होता है में से एक्जाम में, तो test series भी कराई जाएगी और साथ में personal guidance भी दिया रहाएगा अगर आपको कोई भी topic समझ नहीं आ रहा तो उससे समझनी जो है, आपको personal guidance जो है प्रवाइड कराई रहाएगा, ठीक है तो अगर आप पेड़ गूप से जोनने चाते हैं तो आप इस पर संपक कर सकते हैं चलिए, फिर आज का हम फिर यहीं पर वीडियो खतम करते हैं मिलते हैं, फिर next topic को next video में देश्चिस करेंगे, ठीक है